हमने कभी जनता को अच्छे लगे ऐसे फैसले नहीं दिये हैं जनता के लिए अच्छे हो ऐसे फैसले लिए ये दोनों में बड़ा अंतर होता है मैं आपको सुरूंखला के साथ बताता हूँ सबसे पहले वन रेंग वन पैंसन का फैसला हमने लिया जो 40 साल से हमारे सैना के जवानों की मांग थी कोई एडवाईज नहीं करता था मोदी जी नहीं हिम्मत से फैसला लिया उसके बाद हमने नौट बंदी का फैसला लिया यूपी के चुनाव सर पर थे 17 में चुनाव थे, 16 में हमने दिया सभी लोग कहता था बहुत बड़ी गलती हो गई उसके बाद यूपी में 325 सिट के साथ सबसे बड़ी सरकार अब तक की 2017 में बनाई उसके बाद हमने जी एस्टी लाया सभी लोग कहते थे उल्टा पड़ जाएगा आज एक देश एक करकी कलपना हमने साकार कर ली है पूरी दुन्या आश्चर्य चकीत होकर देख रही है कि 130 करोड की आबादी वाले देश में जी एस्टी जैसा कानून कैसे लॉंच हो गया जब हमने एन पिए पर कठोर कारवाई करनी चालू गई सब कहते थे कि इंड़स्ट्री भिखर जाएगी एकोनोमी भिखर जाएगी आज भारत की सारोजनिक बैंकों की बैलेंकों की बैलेंकों की बैलेंसिट विश्व में सबसी बैंकों से सबसे अच्छी बैलेंसिट भारत की बैंकों की बैलेंसिट है हमने जन्दन लाया, आधार लाया और मोबाईल, जैम ट्रिनिटी से हमने डिजिटल इंडिया को साकार किया, कोई इस देश में दस साल के पहले कलपन नहीं करता था, कि सबजी वाली ठेले पर आपको कहें कि साब मोबाईल से पेमेंट करो, कैस नहीं लिया दाता है, यह वो हो जाएगा, मोबी जी ने फंप नीने लिया, कि जो होगा वो होगा, हम देखेंगे, लड़ेंगे, जितेंगे, हमारी सिमा और हमारी सेना, यह दोनों के साथ छेड़ खानी हम सहन नहीं करेंगे, घर में गुश कर सर्जीकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करने का नीने नरेंद्र मोधी ने दिया, तीन तलाग का कानून सालों से बात होती थी, नहीं इंपलिमेंट होता था, नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन तलाग लाया भी, बिल भी लाया और तीन तलाग को समाप्त करकर लाखों लाखों मुसलिम मैलाओं को अधिकार देने का बात किया, हमारे आजपास के देशों से रिलिजियस माइनोरिटी को नागरिकता दिने था, फूरा नहीं होता था, तुरुष्टी करण के राधनिती कॉंग्रेस को रोकती थी, हमने CAA का फैसला किया, हमने 370 और 35 A को समाप्त कर दिया, और आज का स्मीर भारत का अभिन अंग है, इस देश में दो विधान, दो प्रधान, और दो निशान, नहीं होंगे हमारा 1950 से आंदोलन चल रहा था, मूदी जी के राज में ये समाप्त हुआ, 30 साल के बाद, हम नई सिक्सा निती लाए, भारत की मिट्टी की सुगंद भी वहाँ है, हमारी संस्कृति का समवर्धन भी है, हमारी भासाओं का सन्मान भी है, और विश्व की सबसे ओपन और आधूनिक एजुकेशन पॉलिसी हम लेकर आए, ये भी एक बहुत बड़ा कठोर फैसला था, चालीश साल से देश में, महिलाओ के आरक्षन की बात करत हो रही थी, मगर कोई देर नहीं पाता था, नारी सक्ति वंदन अधिनियम ने, विधान पालिकाओ, विधान मंडलों में और संसद में, 33 प्रतिसत मात्रु सक्ति को आरक्षन देकर, आज उनको निती निर्माण में सयोगी बनाने का फैसला किया, हमने भारतिय न्याय सही था, भारतिय नागरिक सुरक्षा सही था, और भारतिय साक्ष सही था, 160 साल पुराने अंग्रेजोग के कानून निरस्थो कर, भारतिय क्रिमिनल जश्टिस सिस्टिम बनाने का हमने कठोर फैसला किया, और सबसे बड़ी बात, साड़े 500 साल से देश जिसकी रहा देख रहा था, प्रभु स्री राम अपने सन्मानी स्थान पर विराजमान हो, ये नहीं होता था, ये भी नरेंद्र मोदी ने यही 10 साल के अंदर किया, और नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के लोकतंत्र को मजबूत निव डालने का काम किया, कोई भी देश का लोकतंत्र, ब्रश्टाचार, परिवारवाद, जातिवाद और तुर्ष्टिकरन, ये नासूरों के साथ पनप नहीं सकता था, हर हमारा चुनाव, ये चार में से एक किसन किसी नासूर से घ्रसित था, नरेंद्र मोदी जी ने परिवारवाद, ब्रश्टाचार, जातिवाद और तुर्ष्टिकरन को समाप्त करकर, पॉलिटिक्स और परफॉमंस को एस्टाबिलिस किया, जो विकास करेगा, जो देश को सुरक्सित करेगा, जो देश को संबरूद करेगा, वो ही राज करेगा। कठोर फैसलों की भरमार है, अब क्या कठोर फैसले हैं, तो समय जो आएगा हम करते जाएंगे, हम राजनिती के अंदर परिणाम की चिंता करकर, वोट बेंक करकर राजनिती नहीं करते हैं, हम देश हित में राजनिती करते हैं, देश के हित में क्या है, वो हमारा फैसला होता है, डल के हित में क्या है, वो हमारा फैसला नहीं होता है। प्रधान मंत्री जी एक चर्चा बहुत जादा है अगर हम शुद्राजनीती के एक और बात करें वो ये है कि प्रधान मंत्री जी दूसरी सीट से दक्षण से चुनाव लड़ सकते हैं ऐसी चर्चा चल रहे हैं या मत पड़ो ना इसमें पार्लामेंटरी बोर्ड का काम के कहे को आप करने लगते हो अम आपरी पार्टी जोइन कर लो भाई अगर इस अब जानना है चले